हेलो फ्रेंड्स, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग UPSSSC PET exam 2021 से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि कोई भी परीक्षा है उसको, उसकी तैयारी करने से पहले अगर आपको ये पता हो कि वो उसकी तैयारी किस तरीके से करें तो चीज़ें काफ़ी ईजी हो जाती हैं, ठीक है। तो मैंने जब UPSSSC PET का जो फॉर्म आया था कल, ठीक है, तो उसी समय मैंने जब सिलेबस का वीडियो बनाया था तो काफ़ी लोगों ने कहा था कि सर इसका जो बेस्ट बुक्स हैं, इसके लिए जो बेस्ट बुक्स हो सकती है उसके ऊपर एक वीडियो बना दीजिए, जिससे चीज़ें समझ में आ, आ, मतलब समझने में आसानी रहे कि तैयारी कैसे करेंगे। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को ना आप सब्सक्राइब करना चाहें तो करें, ना करना चाहें ना करें, लाइक करना चाहें करें ना करें, लेकिन ये वीडियो पूरी देख लीजिए क्योंकि ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरा सिलेबस वाइज आपको बताया जाएगा कि कौन सी चीज़ किस बुक से आप पढ़ेंगे तो चीज़ें आपकी तैयार हो जाएंगी, ठीक है। और ये हंड्रेड परसेंट यहाँ पे कोई धोखा देने वाली बात नहीं है। जो बुक्स हैं वो बहुत ही अच्छी बुक्स हैं और उनसे अगर आप पढ़ेंगे, पहली बात अगर पूरी पढ़ लें तो पहली बात तो उसमें सौ में सौ फंसेगा, ठीक है, लेकिन इतना हो नहीं पाता है अक्सर। तो यहाँ पे चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो देखते हैं। सबसे पहले देखिए सिलेबस को देख लेते हैं। सिलेबस को मैंने इस तरीके से यहाँ पे लिख लिया है क्योंकि अगर ऑफिशियल सिलेबस को यहाँ पे लेके आएंगे तो वो काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें सिलेबस में आपका क्या क्या आएगा, इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, अर्थशास्त्र, राज्य व्यवस्था मतलब आपका संविधान से संबंधित चीज़ें, विज्ञान, ठीक है, अंकगणित, हिंदी, अंग्रेजी, तार्किक शक्ति मतलब रीजनिंग, ठीक है, तो तार्किक शक्ति परीक्षण। तो अब ये देखिए, और इसके अलावा आएगा आपका करंट अफेयर, सामान्य जागरूकता, अपठित गद्यांश और अनसीन पैसेज और ग्राफ, ठीक है। तो ये, ये रेड से इनको क्यों कर दिया है, ग्राफ, अनसीन पैसेज, अपठित गद्यांश, सामान्य जागरूकता और करंट अफेयर, ये आपके दस दस नंबर के हैं, इसलिए इनको रेड से कर दिया। दस नंबर की करंट, दस नंबर की सामान्य जागरूकता, दस नंबर के अपठित गद्यांश, दस नंबर का इंग्लिश में अनसीन पैसेज और दस नंबर में ग्राफ। तो पचास ये नंबर हो गए और बाकी ये पाँच पाँच नंबर के आपके ये देखिए कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और एक दस, ठीक है। तो पचास नंबर ये हो गए आपके और पचास नंबर नीचे, तो ये टोटल सौ नंबर का आपका पेपर होगा, ठीक है। इसमें जो ऋणात्मक अंकन होगा मतलब निगेटिव मार्किंग आपकी वन फोर्थ होगी, ठीक है। मतलब चार क्वेश्चन जब आप गलत कर दोगे तो आपका एक नंबर कट जाएगा पूरा। मतलब अगर चार क्वेश्चन गलत हैं और एक सही है तो आपको जीरो नंबर मिलेगा, क्योंकि चार नंबर में एक, एक माइनस हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है, एक मतलब एक नंबर कम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ से महत्वपूर्ण किताबें। अब देखिए इनके लिए एक ही मतलब दो किताबें इसके लिए मैंने बताई हैं इनके लिए, जैसे इतिहास हो गया, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, अर्थशास्त्र, राज्य व्यवस्था मतलब संविधान, ठीक है, विज्ञान और सामान्य जागरूकता, ठीक है। तो इनसे संबंधित दो महत्वपूर्ण ऐसी बुक्स हैं, उनको अगर आप लोग पूरा पूरा पढ़ लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट ये जो पीईटी का एग्ज़ाम है इसमें आपके इनसे क्वेश्चन सौ परसेंट फंसेंगे और ये आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा अगर आपने ये दोनों बुक्स एकदम कंप्लीट सही से पढ़ ली, ठीक है। एक तो आपकी यह है एनसीईआरटी सार संग्रह, ठीक है, महेश कुमार वर्णवाल जी की ये बुक है और इसके बारे में महेश कुमार वर्णवाल जी के बारे में लगभग वो हर इंसान जानता है जो यूपी ट्रिपल एस सी मतलब सॉरी यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, ठीक है। तो ये बुक आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा नहीं है, ये वन लाइनर है और इसकी जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की भी बुक आती है, ठीक है। एक ये हो गई और एक आपकी लूसेंट। अगर ये दोनों बुक्स आप लोग पढ़ लेते हैं, ठीक है, तो इनसे ये कितना है आपका पाँच एक सॉरी एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, पैंतीस नंबर ये आपके सौ परसेंट इसी में से आ जाएंगे, ठीक है, सौ परसेंट आपके पैंतीस नंबर इससे आपके कवर हो जाएंगे। एक एनसीईआरटी सार संग्रह और दूसरी आपकी लूसेंट, ठीक है, क्योंकि पीटी एग्जाम है, ठीक है, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है एक तरीके से, तो इसमें इससे ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है, ये इजीली आपकी हो जाएगी। अब अंक गणित सबसे ज़्यादा इजी कुछ लग रहा है ये अगर इस सिलेबस में, तो वो सबसे ज़्यादा मैथ्स जो सबको सबसे ज़्यादा टफ लगती रहती है हमेशा, ठीक है। अंक गणित इतनी इजी है कुछ कहने को नहीं, ठीक है। तो इसके लिए सिर्फ एक ही बुक है और इसमें सारे टॉपिक दिए गए जो आप लोगों में पूछी जाएगी, चार पांच ही टॉपिक है, वो एस डी यादव की बुक में सारी सारी चीज़ें हूबहू आपको बिल्कुल मिल जाएंगी। अगर आप लोग चाहें तो इसमें छः टॉपिक या सात टॉपिक हैं, आप लोग कहेंगे तो छः से सात वीडियो दस वीडियो के अंदर ये पूरी आपकी मैथ्स कंप्लीट हो जाएगी अगर आप लोग कहें तो, ठीक है। इसको मैं बहुत ईजिली आपको कंप्लीट करा सकता हूँ, बहुत ईजिली। और अगर आप लोग इसकी तैयारी करना चाहते हैं ये बुक ले लीजिए, ये आप लोगों के लिए सफिशिएंट सफिशिएंट है, इतने में आपका पूरा कंप्लीट कवर हो जाएगा, ठीक है, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी आपको और ये आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। S D Yadav maths maths के लिए अंकगणित आएगी आपके में। हिंदी के लिए सामान्य हिंदी की ये आती है आपकी जो आदित्य पब्लिकेशन की, ये काफ़ी अच्छी बुक है आपके पीटी एग्जाम के लिए, काफ़ी अच्छी है। इसमें आसानी से आप लोग इसको मतलब इसके द्वारा अपना क्लियर कर सकते हैं। ये देखिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, अधीनस्थ चयन सेवा आयोग, सभी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी ग्रामर की बुक है, ठीक है, ज्ञान मुद्रा है या वासुदेव नंदन की है, जो भी है, कोई अगर बुक है तो वो भी आपकी काम दे सकती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई नहीं, हाई लेवल का नहीं है पूछी जाएगी, लेकिन चीज़ें तैयार तो करनी ही है इसलिए तो, लेकिन मेरे हिसाब से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास कोई बुक नहीं है तो ये आप लोग ले सकते हैं। इसके बाद इंग्लिश के लिए इससे अच्छी बुक कोई नहीं है, ठीक है। एस पी बख्शी जी की है ये बुक इंग्लिश, जनरल इंग्लिश की, और ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे ये अगर आप लोगों ने पढ़ ली, जो भी आपके में टॉपिक्स दिए गए हैं वही टॉपिक आप लोग इससे उठा के पढ़ लीजिए, आपकी हंड्रेड परसेंट तैयारी हो जाएगी। पाँच नंबर के पाँच के पाँच इसमें आपके फंस जाएंगे क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट है अपना रीजनिंग। अब देखिए रीजनिंग कहाँ से आप लोग पढ़ेंगे, रीजनिंग के लिए ये एक बुक है आप लोगों के लिए, ये देखिए सामान्य बुद्धि एवं तर्कशक्ति परीक्षण, ये अरिहंत की बुक है और बहुत ही अच्छी बुक है। इसमें जितने भी आपके रीजनिंग से संबंधित चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। अगर आपके पास रीजनिंग की भी कोई अगर बुक है ऑलरेडी है, कोई भी जनरल नॉर्मल बुक भी है अगर जिसमें आपके टॉपिक्स जो जो दिए गए हैं वो अगर आ रहे हैं तो वो उससे भी आप लोग पढ़ के इसको क्लियर कर सकते हैं। लेकिन ये बुक आप लोगों के लिए बहुत अच्छी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये आप लोग कर ले लेते हैं तो इससे आपके सारे जो आपके पाँच नंबर पूछे जाएंगे वो सारे लगभग इससे फंस जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है करंट अफेयर, ठीक है। ये आप देखिए दस दस नंबर वाली चीज़ें स्टार्ट हो गई। दस नंबर में करंट अफेयर। अब करंट अफेयर का आपको कम से कम छः महीने की पढ़नी चाहिए, ठीक है। छः महीने की आपको पढ़नी चाहिए। वैसे पूछी तो तीन ही महीने की साइज जाती है, जा मतलब पूछी तो कहने के लिए एक साल की भी जाती है, लेकिन ज़्यादातर छः महीने की ही पूछी जाती है। तो छः महीने के लिए एक बुक बहुत अच्छी है। वैसे दो बुक मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ, लेकिन एक बुक ये है, ये आपका आता है घटनासार, ठीक है। घटनासार की एक बुक आती है छमाही, करंट अफेयर अर्धवार्षिकी दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, अर्धवार्षिकी है, ठीक है, छमाही की हाफ ईयरली है, ठीक है। तो ये अगर आप लोग छमाही की आप लोग ले लें परीक्षा से पहले, छः महीने का आपका कवर हो रहा हो तो ये आप लोग ले लीजिए। इसके अलावा घटना चक्र की भी अगर आप लोग छः महीने के लेते हैं तो ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जो आपका करंट अफेयर हंड्रेड परसेंट कवर करा देंगे, ठीक है। इसमें कोई भी दो राय नहीं है, ये आपका हंड्रेड परसेंट आपका जित, जितना भी आपका करंट अफेयर है वो कंप्लीट करा देंगे। इसके बाद है आपका अपठित गद्यांश बचा है, अनसीन पैसेज और ग्राफ। इन तीनों को मैंने एक साथ इसलिए लिखा है क्योंकि इन तीनों की तैयारी, ये देखिए दस दस नंबर के आपके हैं, तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस सेट लेना होगा, ठीक है। प्रैक्टिस सेट, इन प्रैक्टिस सेट से काफ़ी फायदे हैं। प्रैक्टिस सेट से दो तीन चीज़ें फ़ायदे। एक तो ये देखिए अधिक से अधिक आपका ये अनसीन पैसेज जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में पूछे जाएंगे, इसके अलावा ग्राफ से संबंधित दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी प्रैक्टिस सेट आप जितना भी करेंगे इससे आपका जो टाइम मैनेजमेंट है वो भी सही हो जाएगा। हालांकि आपको टाइम बहुत मिलेगा, दो घंटे का समय मिले दिया जाएगा और सौ क्वेश्चन होंगे, मतलब एक सौ बीस मिनट में सौ क्वेश्चन करने हैं, तो टाइम तो ऑलरेडी आपके पास पहले है, लेकिन प्रैक्टिस सेट कर मतलब लगाएंगे तो और अच्छा हो जाएगा। दूसरी चीज़ आपके जितने भी अपठित गद्यांश, अनसीन पैसेज और ग्राफ है, तो ये चीज़ें हैं। और मेरे हिसाब से आपको प्रैक्टिस सेट ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए क्योंकि ये तीस नंबर तो आपके यहीं से क्लियर कवर होंगे, ठीक है। तो तीस नंबर ये हो गए, दस नंबर आपकी करंट हो गई, ठीक है, दस नंबर की आपकी करंट अफेयर हो गई और दस नंबर में आपका जनरल अवेयरनेस की जो है, ठीक है, जीए, जीए जो पूछा जाएगा ये यहाँ पर देखिए, जीए यहीं पे यहाँ पे रखा है ऊपर इस इनके साथ, ठीक है। अब जीए में क्या है, सामान्य जागरूकता मतलब जनरल अवेयरनेस, इसमें क्या करना है, इन दोनों बुक से पढ़ना है। बाकी जो करंट में आपके जो बुक्स हैं या करंट में जो घटनाएं हैं उनसे भी क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो अधिकतर जो बुक्स पूछी जाती हैं वो आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, अर्थशास्त्र, राज्य व्यवस्था, विज्ञान और सामान्य जागरूकता, ठीक है। तो पाँच पाँच दस, पाँच या पंद्रह, पाँच एक बीस, पचम पच्चीस, पाँच छक्का तीस, तीस ये और दस नंबर की जीए, ठीक है। तो चालीस नंबर आपके करंट सॉरी लूसेंट और एनसीईआरटी सार संग्रह अगर आप लोग दोनों पढ़ लेते हैं तो 40 नंबर आपके यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, 40। अब बाकी आपका अंक गणित के लिए एस डी यादव और हिंदी के लिए सामान्य हिंदी, इंग्लिश के लिए एस पी बख्शी की आती है और रीजनिंग के लिए आपकी अरिहंत की, ठीक है। तो 20 नंबर ये हो गया, 60 नंबर ये हो गया, बाकी 40 नंबर आपके यहाँ पे हो जाएंगे करंट और प्लस ये तीन चीज़ें ये नीचे, ठीक है। तो 100 नंबर आपका पूरा कंप्लीट हो गया। मैथ्स की अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं वीडियो आठ से दस वीडियो में आपका पूरा सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि मैं जीरो से मतलब आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि अगर आप लोग मैथ्स पे कमज़ोर हैं तो भी आप लोगों का वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो जैसा भी आप लोगों को लगे तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में हमें बता दें, अगर आप लोग चाहें तो इसके ऊपर स्ट्रेटजी की भी एक एक वीडियो आप लोगों को मिल जाएगी। इसके अलावा आप लोग अगर सिलेबस के बारे में जानना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से आप जाके आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपके ये आपकी बेस्ट बुक्स की वीडियो हो गई। तो दोस्तों जैसी भी आपको वीडियो लगी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। और हाँ, अगर आपके मन में कोई भी सवाल है UPSSSC PET को लेकर तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, ठीक है। जो भी सवाल हो आप लोग उसको पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।